जी मेरे घर पर ये टिकोमा की बेल लगी वी है जी ये क्लाइमबर अपने आप में बहुत बेहत खुबसूरत फूल देने वाली है और इंज कलर के इसके फूल जब जागते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है जी तो इसलिए हमने ये कुछ एक देखिए आप दिरे दिरे कर कर देखिए चाहें तो आप उससे भी लगा सकते लेकिन मैंने इसकी कटिंग करके जब बहुत जादा बढ़ गयी थी वो बहुत जादा बढ़ने के बाद में मैंने उसकी कटिंग करके लगा दी जी और कटिंग करके लगा दी अब मेरी तो खुशी का कोई पाराई नहीं रह गया है जी बहुत बहुत खुश हूँ जब मेरी ये लगाई वी जी सारी की सारी 100% कलम उग गई है अपने दोस्तों को गिफ्ट करने के लिए जी हाँ देखिए कैसी लगी ये मेरी 100% देखिए एक छोटे-छोटे में से भी इस तरह से ये जो है रूट से में से ये छोटे-छोटे से पौधे निकल रहे हैं और पतिया निकल रही है मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हो र होगा है कि जितना मेरे कोशिश है और जिस इसाव से मैं सोस्ती हो कि अपना कोशिश कर रही हो उतने मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे व्यूज नहीं बढ़ रहे हैं जी दोस्तों शायद मुझे कुछ और भी करने की लगन पैदा हो और और कुछ और भी ज़्यादा कर पाऊं जदी आपका सहयोग इस तरह से मुलेगा तो जी बस आपका एक है आपके द्वारे कियावा एक लाइक है और एक थोड़ा सा कमेंट मुझे बहुत उत्सा भर देता है जी बहुत आनन्द से भर देता है और तब ही तो जी मोटिवेशनल जरूरी है और वो मोटिवेशन देने का काम करेंगे आप ही जी हाँ मैं इस इंतिजार में हूँ कि मेरे कब एक हजार सस्क्राइबर पूरे हो और मैं अपनी इन सेवाओं को और ज़्यादा तरक्की देबाओं तो दोस्तों टिकोमा की बेल यदी आपके कहीं अडोस फडोस में लगी है इस पे देखे वाइट भी फ्लावर आते हैं पिंक भी आते हैं देकिन मेरे पास में औरेंज कलर की थी जी उससे मैंने ये कटिंग लगा दी और कटिंग लगा दी मेरे यहाँ पर बरसात भी हो देने का दिन ढून रही हो कि कब कोई छुटी का दिन हो और कब मैं अपने दोस्तों को एक एक को बुला करके गिफ्ट दूँ जी मेरे ये कुशिशे कैसी लग रही है आपको कमेंट करके जरूर बताएं जय हीन जय भारत